नमस्कार, BYJU'S IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है और आज हम 24 सितंबर के प्रमुख समाचारों पर आधारित कुछ प्रश्नों पर चर्चा करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का डेली क्विज। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और यहाँ पर आपको दो कथन दिए गए हैं और आपसे पूछा जा रहा है कि उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है। यहाँ पर पहला कथन है, PM2.5 और PM10 फेफड़ों में गहराई तक प्रवेश करने में सक्षम हैं, लेकिन PM2.5 रक्त प्रवाह में प्रवेश कर सकते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप मुख्य रूप से हृदय और श्वसन संबंधी प्रभाव परिलक्षित होते हैं। तो यहाँ पर मुख्य रूप से ये कहा जा रहा है कि PM2.5 और PM10 इतने छोटे होते हैं कि वह फेफड़ों में गहराई तक प्रवेश कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात कहा गया है कि PM2.5 रक्त प्रवाह में भी प्रवेश कर सकता है, जिससे हृदय और श्वसन संबंधी बीमारियां आपको हो सकती हैं। इसको लेकर के WHO के द्वारा एक गाइडलाइन दिया गया है और यहाँ पर WHO ने कहा है कि शोध से पता चलता है कि PM2.5 रक्त प्रवाह में भी प्रवेश कर सकता है, जिसके परिणाम स्वरूप हृदय संबंधी बीमारियां हो सकती हैं, श्वसन संबंधी बीमारियां हो सकती हैं और अन्य अंग भी इससे प्रभावित हो सकते हैं। तो यहाँ पर एक बहुत ही नया बात WHO के द्वारा कहा गया है, खास करके PM2.5 को लेकर के, और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर पहला कथन पूरी तरीके से सही है। आइए देख लेते हैं दूसरे कथन को। दूसरा कथन है, वर्तमान में राष्ट्रीय परिवेशी वायु गुणवत्ता मानक यानी कि NAAQS विश्व स्वास्थ्य संगठन के मौजूदा मानकों को पूरा नहीं करते हैं। अगर हम NAAQS की बात करें, इसका फुल फॉर्म होता है national ambient air quality standard. यह एक वायु गुणवत्ता मानक है जिसे कि केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के द्वारा तय किया जाता है। और यहां पर आपको ध्यान में रखना है कि राष्ट्रीय परिवेशी वायु गुणवत्ता मानक WHO के मौजूदा मानकों को पूरा नहीं करते हैं, और यही बात यहां पर दूसरे कथन में भी कहा गया है जो कि पूरी तरीके से सही है, यानी कि यहां पर दोनों के दोनों कथन सही हैं और इसलिए क्वेश्चन नंबर वन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि दोनों के दोनों कथन सही हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। WHO के द्वारा PM2.5 को लेकर के जो बातें कही गई हैं वो काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है और इससे जुड़ा हुआ एक पिक आज के द हिंदू समाचार पत्र में आया है, जिसको आधार बना करके यह क्वेश्चन आपके सामने रखा गया था। आइए अब क्वेश्चन नंबर टू पर चर्चा कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, हाल ही में समाचारों में रहा फ़ास्ट एंड सिक्योर ट्रांसमिशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड्स क्या है? और यहां पर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो यहां पर चर्चा हो रहा है फास्टर का, जिसे हम fast and secure transmission of electronic records के नाम से जानते हैं। आप सभी को ध्यान में रखना है कि जुलाई 2016 को भारत के चीफ जस्टिस एन वी रमना की अगुवाई वाली एक बेंच ने इस प्रणाली की शुरुआत की थी और इसका मुख्य उद्देश्य सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो निर्णय लिए जाते हैं, खास करके जमानत पर, उनको जल्दी से जेल अधिकारियों और जांच एजेंसियों तक इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से पहुंचाना था, जिससे कि बेल में देरी ना हो सके। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहां पर जो ऑप्शन नंबर बी है, जहां पर कहा जा रहा है जमानत संबंधी आदेश जेल अधिकारियों तक शीघ्रता से पहुंचे, यह सुनिश्चित करने के लिए सर्वोच्च न्यायालय द्वारा परिकल्पित एक प्रणाली, यह सही तरीके से फास्टर को डिफाइन कर रहा है। यानी कि क्वेश्चन नंबर टू का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी। इससे जुड़ा हुआ जो न्यूज आज के द हिंदू समाचार पत्र में आया है, यह भी काफी इंपॉर्टेंट है, जहां पर फास्टर को लेकर के बहुत सारी बातें कही गई हैं। आइए अब क्वेश्चन नंबर थ्री पर चर्चा कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है, अरब स्प्रिंग सरकार विरोधी विरोध की एक श्रृंखला की शुरुआत मूल रूप से किस देश से हुई थी? और यहां पर आपको चार देशों के नाम दिए गए हैं। तो यहां पर चर्चा हो रहा है अरब स्प्रिंग का। अगर हम अरब स्प्रिंग की बात करें तो इसकी शुरुआत 2010 में ट्यूनीसिया में हुआ था, जहां पर आम लोगों के द्वारा अपनी सरकार के खिलाफ प्रदर्शन किए गए थे और उसके बाद ये जो प्रदर्शन है वो अरब के अन्य देशों में फैला, जैसे Syria, Egypt, Bahrain, Libya, Yemen, इन सभी देशों में धीरे-धीरे वहां की आम जनता के द्वारा विरोध प्रदर्शन किए गए वहां की सरकार के खिलाफ। लेकिन अगर हम इसकी शुरुआत की बात करें तो इसकी शुरुआत 2010 में ट्यूनीसिया से हुआ था और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी ट्यूनीसिया। इससे जुड़ा हुआ एक न्यूज आज के द हिंदू समाचार पत्र में आया है, इसको भी आप लोग ध्यान से पढ़ लेंगे। आइए अब क्वेश्चन नंबर फोर पर चर्चा कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, अर्जुन Mk-1A युद्धक टैंकों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? और यहाँ पर आपको दो कथन दिए गए हैं। यहाँ पर पहला कथन है, यह रूस के सहयोग से भारत में निर्मित दूसरी पीढ़ी का मुख्य युद्धक टैंक है। अगर हम अर्जुन Mk-1A की बात करें तो इसका निर्माण सी वी आर डी ई यानी कि combat vehicle research and development establishment और डी आर डी ओ की अन्य लेबोरेटरी के द्वारा किया गया है, जिसे कि हेवी व्हीकल फैक्ट्री के द्वारा बनाया जाएगा। यानी कि यह पूर्ण रूप से भारत में विकसित किया गया टैंक है और अर्जुन Mk-1A में बहुत सारे अपग्रेड किए गए हैं। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर जो पहला कथन है वो पूरी तरीके से गलत है। रूस के द्वारा यहाँ पर कोई भी सहयोग नहीं दिया गया है इस टैंक को बनाने में। आइए देख लेते हैं दूसरे कथन को। दूसरा कथन है, भारत ने हाल ही में देश के सामग्री निर्यात को बढ़ावा देने के लिए वियतनाम को युद्धक टैंक निर्यात करने पर सहमति व्यक्त की है। तो ये बात भी यहाँ पर गलत है। भारत के द्वारा वियतनाम को कोई भी टैंक निर्यात करने का अभी तक कोई भी बात नहीं किया गया है। और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर दूसरा कथन भी गलत है। यानी कि क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। यहाँ पर दोनों के दोनों कथन गलत हैं। तो इस न्यूज को भी आप लोग ध्यान से पढ़ लेंगे। अर्जुन टैंक को लेकर के सारी बातें यहाँ पर कही गई हैं। आइए अब एक प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पे चर्चा कर लेते हैं और ये क्वेश्चन 2015 में पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर फाइव है, बर्डलाइफ इंटरनेशनल नामक संगठन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है। और यहां पर आपको तीन कथन दिए गए हैं और आपसे पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। यहां पर पहला कथन है, यह संरक्षण संगठनों की वैश्विक भागीदारी है। तो यहां पर चर्चा हो रहा है बर्डलाइफ इंटरनेशनल को लेकर के, और यहां पर जो पहला कथन ये कह रहा है कि यह संरक्षण संगठनों की वैश्विक भागीदारी है, जो कि पूरी तरीके से सही है। अगर हम बर्डलाइफ इंटरनेशनल की बात करें तो इसकी स्थापना 1922 में हुआ था, और अगर हम अभी की बात करें तो बहुत सारे सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन जो कि प्रकृति को बचाने के लिए काम करते हैं और बहुत सारे एनजीओ के द्वारा मिल करके यहाँ पर काम किया जाता है, और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर पहला कथन पूरी तरीके से सही है। आइए देख लेते हैं दूसरे कथन को। दूसरा कथन है, इसी संगठन से जैव विविधता हॉटस्पॉट की अवधारणा उत्पन्न हुई। तो यहाँ पर यह कथन पूरी तरीके से गलत है। अगर हम जैव विविधता हॉटस्पॉट की अवधारणा की बात करें तो इसे 1988 में ब्रिटिश इकोलॉजिस्ट और लेखक नॉर्मन मायर्स के द्वारा आगे लाया गया था, और इसके आधार पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर दूसरा कथन गलत है। आइए देख लेते हैं तीसरे कथन को। तीसरा कथन है, यह महत्वपूर्ण पक्षी और जैव विविधता क्षेत्रों के रूप में ज्ञात संदर्भित स्थलों की पहचान करता है। तो ये बात बिल्कुल सही है। जैसा कि आप यहाँ पर नाम से ही समझ सकते हैं, इसका नाम है बर्डलाइफ इंटरनेशनल, और यह पूरी दुनिया में महत्वपूर्ण पक्षी और जैव विविधता वाले क्षेत्रों की पहचान करता है और उनको बचाने के ऊपर काम करता है। यानी कि तीसरा कथन यहाँ पर सही है, और इसके आधार पर देखा जाए तो क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यहाँ पर पहला और तीसरा कथन सही है। आइए अब आज के तथ्य के ऊपर चर्चा कर लेते हैं, और आज हम चर्चा करने वाले हैं भारत और संयुक्त अरब अमीरात के CEPA के ऊपर, यानी कि कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट के ऊपर। इससे जुड़ा हुआ एक न्यूज आज के द हिंदू समाचार पत्र में आया है, जहां पर यह कहा गया है कि भारत और यूएई CEPA को लेकर के बहुत ही गंभीर हैं और 2022 में वह इस पर साइन करेंगे। अगर हम भारत और यूएई के व्यापार की बात करें तो आपको यहां पर ध्यान में रखना है कि संयुक्त अरब अमीरात वर्तमान में भारत का तीसरा सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार है, और इन दोनों के बीच में फाइनेंशियल ईयर 2020-21 में 59 बिलियन डॉलर का व्यापार हुआ था। उसी तरीके से आपको यह भी ध्यान में रखना है कि संयुक्त अरब अमीरात अमेरिका के बाद भारत का दूसरा सबसे बड़ा निर्यात गंतव्य भी है, और यहां पर भारत के द्वारा वर्ष 2020 में यूएई को 29 बिलियन डॉलर का निर्यात किया गया था। और अगर हम निवेश की बात करें तो संयुक्त अरब अमीरात भारत में आठवां सबसे बड़ा निवेशक है, और अप्रैल 2000 से लेकर के मार्च 2021 के बीच में यूएई के द्वारा भारत में लगभग 11 अरब डॉलर का निवेश किया गया है। भारत की कंपनियों के द्वारा भी यूएई में बहुत ही बड़े पैमाने पर निवेश किया गया है। और अगर हम कुल निवेश की बात करें तो यहाँ पर यह अनुमान लगाया गया है कि भारतीय कंपनियों के द्वारा यूएई में पचासी अरब डॉलर से अधिक का निवेश किया गया है। अगर हम दोनों के बीच में व्यापार की बात करें तो यूएई को भारत के द्वारा पेट्रोलियम उत्पाद, कीमती धातुएं, पत्थर, आभूषण, खनिज पदार्थ, अनाज, समुद्री भोजन, कपड़ा, इंजीनियरिंग और मशीनरी उत्पाद निर्यात किए जाते हैं। और इसके अलावा संयुक्त अमीरात से भारत कच्चे पेट्रोलियम, कीमती धातुएं, आभूषण, खनिज रसायन और लकड़ी के बने उत्पाद आयात करता है। तो इन दोनों के बीच में बहुत बड़ा व्यापार होता है और इसी को देखते हुए भारत और यूएई अपने व्यापार को और मजबूत करने के लिए मार्च 2022 तक CEPA यानी कि comprehensive economic partnership agreement sign करना चाहते हैं। तो इस न्यूज को भी आप लोग ध्यान से पढ़ लेंगे। आशा करता हूं कि आपको आज का ये डेली क्विज पसंद आया होगा। सारे क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक से जुड़े हुए हैं, आप लोग इसको रिवाइज कर लेंगे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप जरूर इसे लाइक करें, शेयर करें और दूसरों को भी सब्सक्राइब करने के लिए प्रेरित करें। तो मिलते हैं डेली क्विज के अगले अंक में, तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।